गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ बेसन के चीले की रेसिपी। यकीन मानिए ये सिर्फ पाँच मिनट में बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो जब आप कभी जल्दी हो, आपको बच्चों को स्कूल जाना हो या हस्बैंड को ऑफिस जाना हो, तो आप फटाफट ये ब्रेकफास्ट बना सकती हैं। ये देखिए, मैंने बिल्कुल पतली पतली barik ktti pyaz ले ली है और एक दो hari mirch ली हैं, वो बीच में से कट लगा के और उन्हें बहुत बारीक बारीक काट लिया है। अब मैंने besan निकाल लिया है। देखिए, besan हर किसी को सूट नहीं आता, ये गैस बनाता है कुछ लोगों के, तो इसके लिए हम इसमें एक चम्मच आटा गेहूं का मिक्स कर लेंगे, तो उससे फिर ये नुकसान नहीं देगा और हमारे चीले सॉफ्ट भी बनेंगे। ये मैंने आटा मिक्स कर लिया है। अब सबसे पहले इसमें हम मसाले डालते हैं। नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी मैंने ajwaine डाल दी है। ajwaine से गैस नहीं बनती, तो besan की आप कोई भी नमकीन चीज़ बनाएं उसमें ajwaine ज़रूर डालें। ये थोड़ा सा मैंने अमचूर पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा गरम मसाला और ये थोड़ी सी heeng. Heeng का फ्लेवर बहुत ही टेस्टी आता है इसमें। ये थोड़ी सी मैंने डाल दी है kasoori methi। hra dhaniya नहीं है तो मैंने kasoori methi यूज़ की। अगर hra dhaniya हो आपके पास तो वो यूज कर सकते हैं। अब ये कटी प्याज और बारीक hari mirch मैं इसमें मिक्स कर दूँगी और इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। देखिए, हमें अगर नॉन स्टिक पैन पर बना रहे हैं हम, तो हम उसमें पानी ज़्यादा ऐड करेंगे, बिल्कुल पतला पेस्ट बना लेंगे। अगर लोहे के तवे पर बना रहे हैं तब भी हम पतला ही पेस्ट बनाएंगे, क्योंकि पतला पेस्ट बहुत ही फटाफट से फैल जाता है और बहुत ही पतला हमारा चीला बनकर तैयार होता है, मोटा चीला नहीं बनता है। तो चीला जितना पतला होगा उतना ज़्यादा टेस्टी लगेगा खाने में। अब आप देखिएगा, मैं बिल्कुल पतले पेस्ट से, मैं haldi भूल गई थी तो ये मैंने haldi डाल दी थोड़ी सी। अब मैं पतले पेस्ट से कितना पतला चीला तैयार करूँगी ये मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए, प्याज बिल्कुल बारीक बारीक इसलिए काटनी क्योंकि अगर मोटी प्याज होगी तो हमारा चीला भी मोटा ही बनेगा। तो जितनी बारीक आप काट सकते हैं उतनी बारीक प्याज काटिएगा। अब ये पतला हो गया है बिल्कुल। अभी और थोड़ा सा पानी मिक्स करूँगी। ये देखिए, अब ये आसानी से तवे पर फैल जाएगा। अब इसे फैलाने के लिए मैं अगर चमचे से डालूंगी तो बार बार डालूंगी तो तब तक हमारा पहला डाला हुआ चीला वो तवे पर जम जाएगा। तो इसलिए मैं एक कटोरी से नाप ले लेती हूँ। ये मैंने छोटी कटोरी ली है, मैं इसे भर भर कर एक कटोरी से एक चीला तैयार करूँगी। ये देखिए, ये मैंने एक कटोरी ले ली है। अब मैं इसी से अपने चीले बनाऊँगी। ये देखिए, इस तरीके से इस पर डाल दीजिए और तवे को इस तरीके से घुमाते हुए गोल सारे तवे पर फैला दीजिए। देखिए, फैल गया ना।
इसी तरीके से मैं अपने सारे चीले बनाऊँगी। और देखिए ये जब हम नॉन स्टिक पैन लेते हैं तो इस पर ना ही हमें चिकनाई लगाने की ज़रूरत पड़ती है बिल्कुल भी। लोहे के तवे पर हल्की मुल्की चिकनाई या घी या तेल जो भी आपको अच्छा लगे वो आप लगा सकते हैं, लेकिन उस पर भी काफ़ी पतले बन जाते हैं चीले। ये देखिए जब तक हमारा पूरा चीला इस तरीके का नहीं हो जाता, ये देखिए यहाँ से पका हुआ था और यहाँ से कच्चा है, लेकिन इसे तब तक नहीं पलटेंगे, नहीं तो ये टूट जाएगा। जब ये पूरा चीला हमारा इस तरीके से पक जाएगा, देखिए पक गया, तो अब हम इसे पलट देंगे। ये बहुत ही आसानी से फटाफट पलट जाएगा। ये देखिए पलट गया, काफ़ी अच्छा कलर आया एक साइड से, अब दूसरी साइड से पक रहा है। देखिए मैंने इसमें बिल्कुल भी चिकनाई यूज नहीं की है, तो ये बहुत ही हेल्थ के पर्पज़ से बहुत ही अच्छा है और टेस्टी भी। ये देखिए अब दोनों तरफ से इसे जब तक अच्छे से सिके नहीं, इस तरीके से पलटते हुए धीमी धीमी आंच पर पकाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनेगा। अगर आप तेज़ आंच पर बनाएंगे तो ये जल जाएगा, तो इसलिए हो सके तो अगर आपको जल्दी है बनाने की तो मीडियम कर लीजिए, नहीं तो धीमी आंच पर। देखिए वो मेरा चीला बन गया है। अब ये मेरा दूसरा चीला है, इसी तरीके से मैं अपने चीले बना लूँगी। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है और चीले हमारे बिल्कुल पतले बन रहे हैं। देखिए कितना पतला चीला बना है हमारा। तो चीले बनाने की ये ट्रिक आप यूज ज़रूर कीजिएगा, बिल्कुल पतले पेस्ट के चीले बनाइए तो वो बहुत ही पतले बनेंगे। जब आप गाढ़े पेस्ट के बनाते हैं तो वो एक ही जगह तवे पर जम जाता है हमारा पेस्ट। तो चलिए ये तैयार है मेरी थाली ब्रेकफास्ट की, खा लीजिए आप सभी भी। इसे आप चाहे तो ग्रीन चटनी के साथ, चाहे तो सॉस के साथ सर्व कर।